नमस्कार दोस्तों, मैं आपके ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म let's study India पे स्वागत करता हूं। मैं आपका physics मेंटोर आपको physics की CUET physics की तैयारी कराऊंगा। क्या क्या पढ़ना है ये हम पहले इस आ, पहले वीडियो में जानेंगे कि physics में क्या क्या सिलेबस है, क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है। तो इस बार जो आपका physics का CUET है, चाहे पिछली बार भी था, जो सिलेबस है ट्वेल्थ का ही पूरा पूरा सिलेबस है। ट्वेल्थ की physics जो है सिलेबस, physics का जो सिलेबस हुआ करता था पहले, कोविड से पहले, वही इस बार भी है। वही सिलेबस को पूरा पूरा छाप दिया गया है। एक तरह से आप देख लीजिए हर चैप्टर इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ट्वेल्थ के जो भी एनसीईआरटी में सिलेबस हुआ करते थे, जो जो चैप्टर हुआ करते थे, वो सभी चैप्टर इसमें इंक्लूड है। कौन कौन सा चैप्टर है देख लीजिए एक बार फिर से। आ, इसने क्या किया है, इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स को और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कैपेसिटेंस को एक पार्ट में कर दिया, इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक कर दिया है। फिर क्या है आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी, जो कि एनसीईआरटी के हिसाब से थर्ड चैप्टर है, एनसीईआरटी के हिसाब से थर्ड चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी, वो भी एक यूनिट में बांट दिया। फिर थर्ड यूनिट में क्या कर दिया है, magnetic effect of electric current and magnetism लिखा हुआ है, जो कि आपको एनसीईआरटी में, आपको एनसीईआरटी में क्या बताया रहता था, moving charges and magnetism, moving charges and magnetism को, और एंड अगला वाला चैप्टर था मैग्नेटिज्म एंड मैटर, दोनों को एक यूनिट में बांट दिया है, इसमें रख दिया है। फिर आपका अगला जो है ईएमआई और एसी, ईएमआई और एसी, ईएमआई मतलब electromagnetic induction and AC alternating current, इन दोनों को एक यूनिट में दे दिया है। फिर आपका अगला चैप्टर जो है लास्ट चैप्टर हुआ करता था एनसीईआरटी का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जिसमें डिस्प्लेसमेंट करंट, डिस्प्लेसमेंट करंट के बारे में जानेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कौन कौन से अलग अलग टाइप की स्पेक्ट्रम होते हैं, वेव्स होती हैं, रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, इसमें दे दिया है, इसमें पूरा थियरी है। फिर आपका अगला है ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स में दोनों रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स, ठीक है, ऑप्टिक्स में दोनों रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, उसको एक यूनिट में दे दिया है इसने, उसको दोनों को एक यूनिट दे दिया। ये देख, यहाँ से आपका जो अगर सिलेबस आपने देखा होगा तो यहाँ से आपका कुछ यहाँ तक, यहाँ तक आपका रे ऑप्टिक्स हो गया और यहाँ से वेव ऑप्टिक्स हो गया। दोनों को दो पार्ट में हम अलग अलग चैप्टर पढ़ते थे, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, एक यूनिट में दे दिया है, ठीक है। Dual nature of matter and radiation, इसको भी तीन चैप्टर्स, दो चैप्टर, तीन चैप्टर को दो, दो अलग अलग यूनिट में, एक आपका था dual nature of matter and radiation, एक एक यूनिट में ये, और एक यूनिट में एटम और न्यूक्लियाई एक यूनिट दे दिया है। फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस और कम्युनिकेशन सिस्टम, ये जो है सिलेबस से कब का काट चुका था, मगर CUET सिलेबस में दिया हुआ है, ठीक है। ये पढ़ना होगा आपको अलग से, भले आपने बोर्ड के लिए तो नहीं पढ़ा, लेकिन CUET के लिए आपको ये कम्युनिकेशन सिस्टम पढ़ना होगा। अब मैंने क्या किया है, आ, ये जो पूरे physics के सिलेबस को मैंने चार पार्ट में तोड़ा है, physics के सिलेबस को चार, physics के चार पार्ट में तोड़ दिया है। कैसे कैसे तोड़ा है, मैंने पीपीटी बना के इसे तैयार किया, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे मैंने बताया है physics के चार पार्ट में कैसे तोड़ा है।
CUET का सिलेबस, CUET का फुल फॉर्म तो आप जानते ही होंगे, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। सभी यूनिवर्सिटी को एक साथ मिला के आ, एक कॉमन टेस्ट लेते हैं, जिससे कि आपको अगर ये एग्जाम देते हैं तो जो जो आपको यूनिवर्सिटी चाहिए होगी आपके स्कोर के हिसाब से दी जाती है, मिलती है, ठीक है। तो सिलेबस को मैंने कैसे पार्ट में तोड़ा है, चार पार्ट में तोड़ा है। पहला आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, जिसमें कि पहली पूरी बुक ही आ जाएगी, physics की जो एनसीईआरटी की बुक होती थी, पहली पूरी बुक ही, पूरा सिलेबस उसमें जो कवर होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में चार आ, पांच part, electrostatic, current electricity, magnetic electrostatic current and magnetism, EMI and AC और ईएम वेव्स। ये आपका एक पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट आपका जो होगा क्या होगा, ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स में दोनों, वो मैंने कहा अभी, ऑप्टिक्स में दोनों, एक आपका रे ऑप्टिक्स और एक वेव ऑप्टिक्स, ठीक है। दूसरा physics का पार्ट ये हो गया। फिर आ, तीसरा part modern modern physics. Modern physics यानी कि मॉडर्न physics क्यों बोलते हैं वो भी आपको पता होगा। मॉडर्न physics यानी कि जो 1900 के बाद जो physics आई, जहां पे physics में जब हम एटॉमिक लेवल पे बात करना शुरू किए, ठीक है, उसे मॉडर्न physics बोलते हैं। तो मॉडर्न physics को दो पार्ट में, dual nature of matter and radiation और एटम न्यूक्लियाई। और आपका लास्ट होगा इलेक्ट्रॉनिक्स। इलेक्ट्रॉनिक्स जो physics का एक पार्ट है, जिसमें कि सिर्फ हम इलेक्ट्रिक सर्किट और जितने भी डिजिटल डिवाइसेस होते हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं, जो कि सेमीकंडक्टर डिवाइसेस चैप्टर था, ठीक है, वही वाला। उसमें क्या किया जाएगा, सेमीकंडक्टर वाला चैप्टर और एक कम्युनिकेशन सिस्टम। अब देखेंगे एक एक यूनिट में, अब हम क्या करेंगे, एक एक यूनिट में क्या क्या टॉपिक्स हैं, क्या वही टॉपिक है जो हमें ट्वेल्थ में पढ़े थे, क्या कुछ अलग टॉपिक्स भी हैं, उसको भी देखा जाए, ठीक है। तो एक एक चैप्टर में देखते हैं क्या क्या है। पहला आपका एक पहली यूनिट इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक में पहला चैप्टर जो हुआ करता था आपका ट्वेल्थ का, इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स। इसमें क्या, कूलॉम्ब्स लॉ, कूलॉम्ब्स लॉ पढ़ा था आपने। कूलॉम्ब्स लॉ से क्या पता करते हैं, दो चार्जेस के बीच में फोर्स, दो चार्जेस के बीच में फोर्स पता करते हैं, वो था। उसके बाद सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, अगर खूब सारे चार्जेस आ जाएं तो किसी एक चार्ज पे फोर्स पता करना हो, किसी एक चार्ज पे फोर्स पता करना हो तो किस प्रिंसिपल का यूज करेंगे, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, पता था ये, इसको अलग से हम डिस्कस करेंगे। फिर कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब कि किसी बॉडी पे चार्ज हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो पर यूनिट लेंथ कितना चार्ज हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, पर यूनिट एरिया कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, पर यूनिट वॉल्यूम कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, उसी को बोलते हैं कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। फिर उसके बाद फिर इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड वही बेसिक डेफिनेशन, इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट चार्ज की वजह से, पॉइंट चार्ज की वजह से कितना होता है, E equals to K Q by R square. सिर्फ मैं बता दे रहा हूं, सिर्फ मैं बोल दे रहा हूं फॉर्मूला क्या होता है, जैसे ये फॉर्मूला मुझे याद है वैसे आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए physics में। physics में आपको अगर तैयार करना है, अच्छे से क्वेश्चंस कर ले रहे हैं, अगर आपको आसानी से क्वेश्चन CUET के एग्जाम में आ जाए, it means कि फॉर्मूला पूरा याद होना चाहिए, एक एक कंठस्थ होना चाहिए, एक एक वर्ड, एक एक फॉर्मूला। अगर फॉर्मूला याद है तो उस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करना सीख जाएंगे। फिर आपका है आ, क्या नाम, इलेक्ट्रिक फील्ड जान जाएंगे। फिर आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड डाइपोल की वजह से, इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से दो जगह इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं हम, एक एक्सियल पॉइंट पे और एक इक्वेटोरियल पॉइंट पे निकाला है ट्वेल्थ में, सब किया हुआ है। उसके बाद फिर आपका हो जाएगा टॉर्क। टॉर्क किस पे? टॉर्क डाइपोल पे। डाइपोल को अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दें तब कितना टॉर्क उस पर लगता है, क्योंकि जब किसी डाइपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर टॉर्क लगता है और वो टॉर्क लगने की वजह से वो रोटेट करता है, ठीक है, वो रोटेशनल इफेक्ट को ही टॉर्क बोलते हैं। वो टॉर्क कितना होगा, उसका फॉर्मूला पी साइन थीटा पड़ा है, पी जो है डाइपोल, ई जो है इलेक्ट्रिक फील्ड। ये आपका हो गया क्या, इलेक्ट्रोस्टैटिक का पहला वाला इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड्स, ठीक है। अभी इसमें और है। इसके बाद आपका आ जाता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स को फाई से डिनोट करते थे ट्वेल्थ में, है ना, फाई से डिनोट करते थे। फाई इक्वल्स टू क्या होता है, E dot, E dot D A, E dot A, मतलब कि electric field dot product of electric field and area vector, ठीक है। उसके बाद फिर गॉस थ्योरम। गॉस थ्योरम के हिसाब से हम क्या बोलते थे, किसी फिक्स, आ, किसी सरफेस में खूब सारे चार्ज अगर हैं, जितने भी चार्ज हैं और उसका मतलब किसी सरफेस में, किसी मतलब किसी बॉडी में जो टोटल अंदर चार्ज हैं उनकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा वो कितना होगा, total charge upon epsilon naught. ये भी आपने पढ़ा है। उसके बाद फिर गॉस लॉ का यूज करके, गॉस लॉ का यूज करके हम क्या करेंगे, फील्ड निकालेंगे। किस किस की वजह से फील्ड निकालेंगे, लॉन्ग वायर, इन्फिनाइट वायर की वजह से निकालेंगे, फिर इन्फिनाइट प्लेन शीट की वजह से निकालेंगे, मतलब कि एक वायर है जो कि पूरा पूरा चार्ज लगा हुआ है उस पर, पूरा चार्ज है उस पर, तो उसकी वजह से इस साइड इस साइड किसी भी तरफ पे किसी दूर किस, कुछ दूरी पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा वो निकालेंगे गॉस लॉ, गॉस थ्योरम का यूज करके। फिर गॉस थ्योरम का यूज करके शीट की वजह से, मतलब पतली सी शीट हो और उसे पूरा पूरा चार्ज, पूरा यूनिफॉर्म चार्ज, पूरा चार्ज हो और वो भी इन्फिनाइट शीट हो, तो उसकी वजह से किसी दूरी पे, उधर चाहे इधर, उसके राइट साइड चाहे मतलब बैकवर्ड साइड चाहे फ्रंट साइड पे कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगी पूरी शीट की वजह से वो जानेंगे। उसके बाद फिर आपका क्या हो जाएगा, शेल, स्फेरिकल शेल। इस बार सिलेबस में नहीं था लेकिन आ, बोर्ड में नहीं था, cuet के सिलेबस में ये है कि स्फेरिकल चार्ज शेल होगा, उसके इनसाइड और आउटसाइड में फ्लक्स कितना होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, गॉस थ्योरम से निकालेंगे। ये आपका हो गया पहला वाला चैप्टर, ट्वेल्थ का पहला चैप्टर। पहला चैप्टर कौन सा, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड्स, इसमें इतने टॉपिक हो गए। फिर आपका दूसरा चैप्टर था, उसके बाद दूसरा चैप्टर क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस। ये दूसरा चैप्टर एनसीईआरटी के हिसाब से था। इसमें कौन कौन से टॉपिक है देख लिया जाए। आ, तो conductor insulator, conductor insulator definition जानना है। आ, बस यहां तो देने का कोई मतलब ही नहीं था, सिर्फ आपको यहां से स्टार्ट होता है चैप्टर असल में ये, ठीक है। ये बस थ्योरी पार्ट हमको समझ लेना है। चैप्टर तो हमारा असल में यहां से स्टार्ट होता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, और पोटेंशियल किसकी वजह से, डाइपोल की वजह से, ठीक है। डाइपोल की वजह से कहां कहां, एक्सियल पॉइंट और इक्वेटोरियल पॉइंट पे।
फिर आपका आ जाता है कैपेसिटेंस वाला पार्ट। कैपेसिटेंस सीरीज में, पैरेलल में, कैपेसिटेंस क्या होता है, कैपेसिटर क्या होता है, capacitance C equals to, Q equals to C V, C equals to Q by V, ये फॉर्मूले से शुरुआत करेंगे। और फिर पोटेंशियल, uh, क्या नाम है कि, कैपेसिटेंस, इससे शुरुआत करेंगे। फिर कैपेसिटेंस को सीरीज और पैरेलल में कैसे एडिशन किया जाता है इसको देखेंगे। फिर डायइलेक्ट्रिक पोलराइजेशन, नाइट, ये, एनसीईआरटी में और क्या नाम है कि आपके किसी भी बुक में दिया रहता है। डायइलेक्ट्रिक एक तरह का सब्सटेंस है जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या करता है, अपोज, अपोज करता है इलेक्ट्रिक फील्ड को, जिसकी वजह से उसके, उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाती है। फिर क्या होता है, इसी, आ, किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोवाइड, प्रोवाइड किया जाए, किसी भी कंडक्टर को इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड किया जाए तो उसकी वजह से क्या होता है, उसके अंदर पोलराइजेशन यानी कि चार्जेस सेपरेट हो जाते हैं, उसको पोलराइजेशन कहते हैं। तो ये चीजें देखेंगे क्या क्या है। फिर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर देखेंगे, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर क्या होता है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर डायइलेक्ट्रिक के साथ और डायइलेक्ट्रिक के, बिना, डायइलेक्ट्रिक के साथ डायइलेक्ट्रिक अगर उसके बीच में रख दिया जाए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के, तो उसकी वजह से कैपेसिटेंस कितना होगा, और डायइलेक्ट्रिक न रखा जाए ऐसे प्लेट्स हो तो उसकी वजह से कितना होगा, पढ़ा होगा C equals to epsilon naught A by D, ठीक है। एक, और एनर्जी स्टोर कैपेसिटर, कैपेसिटर में एनर्जी कितनी स्टोर होती है, जब चार्ज स्टोर है तो एनर्जी स्टोर होगी, तो आ, उसको देखेंगे। फिर आपका एक लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, Electric potential, electric potential and capacitance का एक लास्ट टॉपिक है वो Van de Graaff generator. Van de Graaff generator ये जो है कि आ, बोर्ड के सिलेबस में नहीं रहा है, कई सालों से नहीं रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे पढ़ना होगा, ठीक है। ये आपका हो गया पहली यूनिट, physics की पहली यूनिट हो गई इलेक्ट्रो, क्या नाम है, इलेक्ट्रोस्टैटिक। दूसरी unit current electricity. Current electricity में देख लीजिए, करंट इलेक्ट्रिसिटी में क्या क्या टॉपिक है। पहला drift velocity, mobility, V D equals to E E tau by M, ये पढ़ा है formula. Mu equals to V D upon E, V D upon E मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब कि drift velocity per unit electric field, ये रिलेशन पढ़ा है I equals to N E V E, N E A V D, ठीक है। रिलेशन किसके बीच में, ड्रिफ्ट वेलोसिटी और करंट के बीच में। फिर Ohm's law V equals to I R, इससे फॉर्मूले क्या क्या बनेंगे, क्या क्या चीजें होंगी, इनको बिल्कुल डेप्थ में। ओम्स लॉ सिर्फ ओम्स लॉ ही नहीं, ओहमिक कंडक्टर क्या होता है, नॉन ओहमिक कंडक्टर क्या होता है, उनके दोनों के ग्राफ कैसे होंगे, वी आई ग्राफ, ये समझेंगे। फिर आपका क्या हो जाएगा, रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी क्या होते हैं, rho equals to R into A by L, पूरा याद होना चाहिए फॉर्मूला, ये फॉर्मूला याद, it means के क्वेश्चन आसान। फिर आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी और पावर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितनी होगी, पावर कितना होगा, power equals to work done upon time. फिर कार्बन रजिस्टर, इस बार बोर्ड में नहीं था बट cuet में है। कार्बन रजिस्टर, उसकी वजह से कलर कोडिंग ऑफ कार्बन, किसी रजिस्टर में कलर कोडिंग की जाती है, तो कलर कोडिंग जो की जाती है उससे रेजिस्टेंस कैसे पता करते हैं उसका तरीका सीखेंगे। फिर temperature, temperature coefficient of resistance, resistance के ऊपर टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है और टेम्परेचर बढ़ाने पे कितना बढ़ जाएगा उसका रेजिस्टेंस, वो समझेंगे। और उस पर एक कोफिशिएंट, एक कांस्टेंट आता है अल्फा, जिसको हम बोलते हैं टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, उसको भी समझेंगे, उसका फॉर्मूला समझेंगे, उस पर क्वेश्चन लगाएंगे।
ठीक है। फिर आपका आता है इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल, किसी सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस। इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, मतलब कि कोई भी सेल है, कोई भी सेल है उसके अंदर कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, वो रेजिस्टेंस कितना होगा उसका formula R equals to E minus V upon V, ठीक है, ये था। फिर आपने किरचॉफ लॉज पढ़े हैं, किरचॉफ लॉज भी इस बार किए थे, खूब सारे सर्किट सॉल्व किए होंगे, खूब सारे सर्किट सॉल्व किए होंगे, सब में केवीएल केसीएल लगा लगा के करंट वोल्टेज किसी भी, अ, डिवाइस के थ्रू कितना होगा वो देखा है, यहाँ पे वही करना होगा, क्वेश्चंस करने होंगे इस पे। तो किरचॉफ लॉ, दो, दो किरचॉफ लॉ होते हैं, एक, अ, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ और किरचॉफ्स, अ, करंट लॉ, दोनों पढ़ेंगे। मतलब किसी सर्किट के थ्रू पूरा वोल्टेज जो होता है, पूरा ईएमएफ जो होता है जीरो होता है, नेट ईएमएफ, ठीक है, अलजेब्रिक सम। और करंट लॉ वाला क्या होता है, अ, किसी जंक्शन पे आउटवर्ड और चाहे इनवर्ड, टोटल जो करंट किसी जंक्शन पे होगा वो क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। उसके बाद फिर Wheatstone bridge, Wheatstone bridge एक ऐसा, अ, हाइपोथेटिकल मानते हैं, एक ऐसा ब्रिज बनाते हैं, मतलब एक ऐसा सर्किट बनाते हैं जिसमें चार रेजिस्टेंस होते हैं और बीच में एक रेजिस्टेंस जोड़ते हैं जिसके थ्रू करंट जीरो हो जाता है, ठीक है। तो वैसा एक, अ, सर्किट बनाते हैं, उसको सर्किट को सॉल्व करते हैं, स्पेशल टाइप का सर्किट होता है जिसका ही एप्लीकेशन मीटर ब्रिज होता है, ठीक है, ये पढ़ेंगे। उसके बाद फिर आपका पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर एक ऐसा डिवाइस जिससे हम क्या करते हैं, किसी भी सेल का ईएमएफ, चाहे दो सेल के ईएमएफ का कंपैरिजन पढ़ते हैं, ठीक है। ये आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट हो गया, ठीक है। इतने ही टॉपिक हैं। सिलेबस अगर आप देखोगे तो उसमें बहुत सारा तोड़ा हुआ है, लेकिन इतना ही पढ़ना, इतना काफी है, इतनी चीजें करेंगे, इस पे क्वेश्चंस करेंगे। अगला एक ये सेकंड यूनिट हो गया, थर्ड यूनिट आपकी, थर्ड यूनिट जो लिखा होता है सिलेबस में, सिलेबस को ठीक से एक बार देखना, ठीक है। यूनिट यूनिट जो बांटा हुआ है, इलेक्ट्रोस्टैटिक को एक यूनिट में दिया हुआ, मतलब electric field and, uh, electric charge and field को और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस को एक यूनिट में दिया हुआ है। फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी को एक यूनिट में दिया हुआ है। फिर magnetic effect of electric current and magnetism, जो कि ये दो चैप्टर्स हुआ करते थे, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म और मैग्नेटिज्म एंड मैटर, दो चैप्टर हुआ करते थे, ठीक है। उस, उस चैप्टर को, दोनों चैप्टर को एक में दे दिया है, एक ही यूनिट में दे दिया है CUET ने जो सिलेबस निकाला है, ठीक है। पहला आपका Biot Savart law, I, uh, B equals to magnetic field, B, B निकालने का एक, uh, लॉ है, मैग्नेटिक फील्ड के लिए फॉर्मूला निकाला था, B equals to mu naught one four pi I D L sine theta one R square, वो फॉर्मूला, इस ये फॉर्मूले से फिर इसका एप्लीकेशन, एप्लीकेशन कौन कौन सा, लूप की वजह से सेंटर पे, लूप की वजह से उसके एक्सियल पॉइंट पे, किसी इन्फिनाइट वायर की वजह से, मतलब जिसमें करंट फ्लो हो रहा हो, सब की वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे बायोट सावर्ट लॉ का यूज करके। तभी ये एप्लीकेशन बोल रहा हूं, सिर्फ इतना सा लिखा मैंने। इस एप्लीकेशन का मतलब तीन पार्ट आ जाएगा, तीनों आ जाएगा इसमें, ठीक है। फिर Ampere circuit law, Ampere circuit law क्या, line integral of magnetic field equals to mu naught I, ठीक है। उसका एप्लीकेशन, मतलब उसका एप्लीकेशन क्या कि उसका, उसको, अ, यूज करके, अ, एम्पियर सर्किट लॉ यूज को यूज करके हम क्या करेंगे, उस, आ, क्या नाम है कि एक वायर की वजह से, लूप की वजह से भी मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे। इसका एम्पियर सर्कल लॉ का भी यूज करके हम निकालेंगे, कैसे निकालते हैं वो देखेंगे, ठीक है। फिर अगला, अगर किसी चार्ज को, किसी चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड में रख दें तो फोर्स कितना होगा, वो भी पड़ा हुआ है, है ना, वो भी पड़ा हुआ है। फोर्स कितना लगता है किसी चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया जाए तो, मैग्नेटिक फील्ड रख दिया जाए कितना, F equals to Q V B sine theta, ठीक है, ये भी पड़ा हुआ है। वी और बी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होते हैं हमेशा, परपेंडिकुलर क्या नाम है कि को, कोफिशिएंट लेते हैं, क्या बोलते हैं उसे, उसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेते हैं, ठीक है। फिर क्या आपका अगला, जब आप ये कर लेंगे, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों में रखेंगे तो क्या क्या फर्क पड़ेगा वो देखेंगे, मतलब और दोनों में एक साथ रख दें तब क्या फर्क पड़ेगा, उस उस चार्ज का मोशन कैसा होगा ये भी देखेंगे, ठीक है। फिर साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन एक ऐसा डिवाइस जो कि चार्ज को बहुत ही हाई स्पीड में मूव कराने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। इस साइक्लोट्रॉन पूरा डिवाइस है, पूरे डिवाइस को अलग से पढ़ना है। जैसे कि आप आ, किसी भी डिवाइस को पहले से पढ़ते हैं, जैसे कि इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, आ, एक डिवाइस हुआ होता था ना जिसके यूज करते, क्या था, अच्छा ये अभी याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो साइक्लोट्रॉन एक ऐसा डिवाइस है जो कि क्या करते हैं, आ, किसी चार्ज को बहुत हाई स्पीड में, किसी चार्ज पार्टिकल को बहुत हाई स्पीड में मोशन कराते हैं, ठीक है। आ, उस पर हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे भाई कि कितना तेज मूव करा सकता है, कितना मतलब स्पीड में, कितनी एनर्जी होगी उस चार्ज की मूव कराएंगे जब, तो कि उस ऑर्बिट, जिस ऑर्बिट में वो घूम रहा होगा कितना रेडियस होगा, ठीक है। फिर आपका क्या हो गया, आ, उसके बाद फिर साइक्लोट्रॉन के बाद आपका क्या, कोई भी कंडक्टर हो, ठीक है, करंट कैरिंग कंडक्टर हो और वो उस पर फोर्स कितना लगेगा, किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में अगर रख दिया जाए तो उसे फोर्स कितना लगेगा वो भी देखेंगे, I L B sine theta, है ना, पड़ा हुआ है सब। फिर दो parallel current current carrying conductor रख दिए जाएं तो उनके बीच में फोर्स कितना होगा ये भी देखेंगे। दो वायर अगर हैं, दो वायर्स हैं, दो कंडक्टर्स हैं, दोनों के बीच में इसकी वजह से इस पे फोर्स और इसकी वजह से इस पे फोर्स, दोनों दोनों देखा जाएगा। फिर आपका क्या हो जाएगा, टॉर्क, टॉर्क कितना लगेगा, किस पे torque, current loop, AC generator का असल में ही प्रिंसिपल भी होता है। टॉर्क क्या, किसी करंट लूप को अगर रख दिया जाए, अगर याद हो आपको, एक रेक्टेंगुलर लूप रखते थे, उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते थे, टेंथ क्लास में पढ़ा है, रेक्टेंगुलर लूप रखते थे, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखते थे, तो लूप क्या होता था, टॉर्क लगता था, रोटेट करता था, रोटेट करता था वो, ठीक है। तो वो वाला टॉर्क कितना लगेगा उसको देखेंगे। फिर इसी प्रिंसिपल पे मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, मतलब कोई गैल्वेनोमीटर जो होता है जो कि करंट बताता है कि सर्किट में कितना है कितना नहीं, किधर मूव कर रहा है, किधर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। ये डिवाइस को अच्छे से पढ़ेंगे, इस डिवाइस का प्रिंसिपल पढ़ेंगे, कैसी वर्किंग होती है, कैसे फॉर्मूले यूज करेंगे, कितना इसको हम कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं किसी एमीटर में, किसी वोल्ट मीटर में, ये सब देखेंगे एक साथ। मतलब जो बोर्ड में पढ़ा था वही है। अगली यूनिट मतलब इसका अगला चैप्टर, अगला क्या, magnetism and matter. Magnetism matter वाला पार्ट क्या, आ, कोई भी करंट लूप को हम मैग्नेटिक डायपोल की तरह देखते हैं, मतलब कोई लूप होता है तो वो मैग्नेटिक डायपोल की तरह बिहेव करता है। मतलब एक लूप अगर ले लें तो उसका एक, एक फेस क्या यूज बताता है, साउथ पोल, और एक फेस नॉर्थ पोल। तो दो, मतलब देखने का नजरिया, मतलब आपने अगर उसके फ्रंट साइड से देखा तो अगर साउथ पोल है तो उसका जो बैकवर्ड साइड होगा वो बैकवर्ड साइड से देखेंगे तो वो नॉर्थ पोल हो जाएगा, ठीक है। तो उसका मैग्नेटिक डायपोल में कैसे वो बिहेव करता है और वो south pole north, north pole कैसे पता करेंगे आ, उसके फेस से, और फिर उसकी वजह से मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कितना होगा। मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट एम से नोट करते हैं और M equals to N I A. N क्या नंबर ऑफ टर्न्स, आई क्या करंट, ए क्या एरिया ऑफ द लूप, ठीक है। फिर मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट किसका, जब इलेक्ट्रॉन अगर सर्कुलर मोशन कर रहा हो लूप फॉर्म में तो उसकी वजह से मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कितना होगा वो देखेंगे। उसके बाद फिर आपका क्या है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी किसी मैग्नेटिक डायपोल पे, मतलब कि मैग्नेटिक डायपोल पे कहाँ कहाँ पे, एक्सियल पॉइंट और इक्वेटोरियल पॉइंट पे, ठीक है, दोनों पे मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी देखेंगे कितनी है। फिर टॉर्क किसी वही मैग्नेटिक डायपोल यहाँ पे कौन बिहेव करेगा, मैग्नेटिक डायपोल जो बोल रहे हैं यहाँ पे, आ, जो वो मैग्नेट होता है वो भी डायपोल की तरह बिहेव करता है, वो भी डायपोल ही कहा जाता है एक तरह से, ठीक है। लूप ही सिर्फ डायपोल नहीं, वो तो मैग्नेटिक डायपोल होता ही है, वो लूप बिहेव करता ही है करंट कैरिंग लूप, लेकिन जो मैग्नेट होता है वो भी डायपोल ही कहा जाए, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, तो वो भी एक तरह का डायपोल। डायपोल क्यों, दो पोल्स होते हैं, ठीक है। आ, उस, उसको अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो टॉर्क कितना होगा इसको देखेंगे। फिर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस समझेंगे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी होती हैं किसी भी सोल, आ, किसी भी बार मैग्नेट की वजह से, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज क्या होती है ये देखेंगे, सभी प्रॉपर्टीज को एक एक करके पढ़ लेंगे एक बार। फिर आपका अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, उसकी मैग्नेटिक एलिमेंट्स कैसे होते हैं, मतलब दो एक्सिस होता है ना, ज्योग्राफिकल एक्सिस और मैग्नेटिक एक्सिस, दोनों के हिसाब से, और उसमें कुछ एलिमेंट्स बनते हैं, मैग्नेटिक मेरिडियन जो बनता है, ये सब चीज़ों को देखेंगे। फिर आपका ये ये टॉपिक भी बोर्ड का भी बड़ा अच्छा टॉपिक रहा है थ्योरेटिकल पार्ट, और ये CUET का भी बहुत अच्छा टॉपिक रहेगा, ठीक है। Magnetic materials, magnetic materials, magnetic materials में तीन तरह के मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, तीन सब्सटेंस होंगे। इन तीनों सब्सटेंस के बारे में जानेंगे, इनके एग्जाम्पल जानेंगे, ठीक है, कि आ, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में कैसे बिहेव करते हैं तीनों मटेरियल्स, ठीक है। फिर इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, फैक्टर अफेक्टिंग, इसको क्या क्या इस, इसकी स्ट्रेंथ को, इलेक्ट्रोमैग्नेट की स्ट्रेंथ को क्या क्या अफेक्ट करते हैं, क्या क्या फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। एक यूनिट आपका ये हो गया जो कि आपका फोर्थ थर्ड यूनिट हो गया। उसके बाद अगला यूनिट आपका आता है मैग्नेटिज्म मैटर हो गया। उसके बाद फिर क्या ईएमआई और एसी, अगली यूनिट आपकी क्या ईएमआई और एसी। ईएमआई क्या मतलब electromagnetic induction and alternating current. इसमें क्या इतना जो पार्ट है मैंने जो बनाया पीपीटी में, इतना जो पार्ट मैंने दिखा दिया ईएमआई का हो गया, Faraday's law, Lenz law, eddy current, self inductance and mutual inductance, इतना पार्ट आपका क्या हो गया ईएमआई का हो गया। उसके बाद फिर क्या है इतना यहां से आपका अल्टरनेटिंग करंट का हो गया, ठीक है। इस यूनिट में आ, क्या क्या है एक बार याद दिला दूं आपको, ट्वेल्थ में जो बोर्ड में आपने पढ़ा था, फैराडेज लॉ। फैराडेज लॉ से क्या पता करते हैं, ईएमएफ पता करते हैं। ईएमएफ कितना होता है, इंड्यूस ईएमएफ पता करते हैं, जो कि आ, कितना होता है, E equals to D phi N D phi by D T, ठीक है। ये आ, देखेंगे। फिर लेंज लॉ से डायरेक्शन पता करते हैं, जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है किसी भी सर्किट में, आ, किसी भी लूप में, तो वो आ, किस डायरेक्शन में हो रहा है, लेंज लॉ से पता करते हैं। फिर एडी करंट्स क्या होते हैं, एडी करंट्स को भी बताया, पढ़ा है, बोर्ड में पढ़ा है आपने, तो भी एक बार बता दे रहा हूं मैं एडी करंट क्या होता है। एडी करंट किसी भी एक ठोस बॉडी, मतलब कि आप मान लीजिए पूरी पूरी क्यूबिकल ब्लॉक ले लें आप, चाहे कोई प्लेट ले लें, और उसको मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रख दिए, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रख दिए, तो उस प्लेट में करंट्स कैसे इंड्यूस होंगे, ईएमएफ जो इंड्यूस होगा, चाहे करंट किस तरह से सर्कुलर फॉर्म में होते हैं, ठीक है, वो सर्कुलर फॉर्म में होते हैं, वही एडी करंट होते हैं, ठीक है। एडी करंट की वजह से बहुत सारे लॉस भी होते हैं, बहुत सारे फायदे भी होते हैं, वो भी देखेंगे। फिर आपका क्या हो गया, सेल्फ इंडक्टेंस और म्यूचुअल इंडक्टेंस क्या होते हैं। सेल्फ इंडक्टेंस को एल से डिनोट करते हैं, म्यूचुअल इंडक्टेंस को एम से डिनोट करते हैं। सेल्फ का मतलब क्या, खुद, मतलब कॉइल क्या करे, खुद में इंड्यूस कर दे करंट, इंड्यूस ईएमएफ कर दे। और म्यूचुअल का मतलब क्या, एक कॉइल दूसरे कॉइल, म्यूचुअल फ्रेंड्स जैसे होते हैं ना कि एक दूसरे से, एक दोस्त क्या हुआ, इसका भी एक दोस्त, इसका, ये भी इसका ही दोस्त, ठीक है, तो इसकी वजह से ये दोस्ती हुई ना, ठीक है। तो एक कॉइल की वजह से दूसरे कॉइल में इंड्यूस हो जाए ईएमएफ, इस इस इंडक्टेंस को, इस इंड्यूस इंड्यूस जो हुआ ये प्रोसेस हुआ, इसको क्या बोले हम, म्यूचुअल इंडक्टेंस, ठीक है। इसको पढ़ेंगे भाई, इसका फॉर्मूला पढ़ेंगे, सब देखेंगे अच्छे से, फॉर्मूले के साथ आ, क्या क्या फॉर्मूले कैसे यूज करेंगे, क्वेश्चंस कैसे आएंगे ये भी देखेंगे। फिर आपका अल्टरनेटिंग करंट का पार्ट आ गया भाई। अल्टरनेटिंग करंट का इतना ही पढ़ना है बस, बहुत ज्यादा नहीं है। अगर आप क्लटर फॉर्म में दिया हुआ पूरा सिलेबस आपको cuet का, मैंने क्या कर दिया, थोड़ा इसको वेल डिफाइंड फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। इस तरह से पढ़ाऊंगा मैं, एक एक चैप्टर्स को अलग अलग डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। फिर आपका अगला पीक और आरएमएस वैल्यू, अल्टरनेटिंग करंट का पीक पीक वैल्यू क्या होती है, आई इक्वल्स टू होता था ना, I equals to I naught sine omega T, E equals to E naught sine omega T, ये सब फॉर्मूले होते थे ना बेसिक, जो अल्टरनेटिंग करंट और अल्टरनेटिंग ईएमएफ कितना होता है, ठीक है, जो उसमें ई नॉट होता था, आई नॉट होता था, उसको उसी को पीक वैल्यू बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आरएमएस वैल्यू क्या, आरएमएस वैल्यू कितनी हीट जनरेट होती है किसी डीसी करंट, उतनी ही अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग के एवरेज जो डीसी करंट मिलेगा उसकी वजह से जितनी हीट जनरेट हुई वो करंट क्या कहलाएगा, RMS value. RMS value peak value में रिलेशन क्या होता है, आरएमएस वैल्यू जो होती है करंट की चाहे ईएमएफ की, वो उस E naught upon root two चाहे I naught upon root two, ठीक है। ये पढ़ेंगे कैसे फॉर्मूला आता है, वो आपने बोर्ड में पढ़ा है, मैं सिर्फ बताऊंगा, क्वेश्चन लगाऊंगा, काम खत्म, ठीक है। फिर रिएक्टेंस क्या होता है, इंपिडेंस क्या होता है, रिएक्टेंस और इंपिडेंस क्या भैया, कैपेसिटर का resistance, reactance, capacitive reactance, inductor का रेजिस्टेंस वो क्या, इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है। उसके बाद फिर क्या, इंपिडेंस, इंपिडेंस क्या, इंपिडेंस यानी कि दो दो का मिला के, कैपेसिटर रेजिस्टर एक साथ ले लिया, दोनों का मिलाकर रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, इंपिडेंस। उसके आ, मैंने क्या कर दिया, कैपेसिटर रेजिस्टर ले लिया, उसके बाद इंडक्टर रेजिस्टर एक साथ ले लिया, एक सर्किट में ले लिया, तो दोनों का मिलाकर रेजिस्टेंस इंपिडेंस, ठीक है। अगर तीनों ले लिया, इंडक्टर कैपेसिटर रेजिस्टर तीनों ले लिया और तीनों को मिलाकर रेजिस्टेंस जो होगा इंपिडेंस। इंपिडेंस बहुत अलग चीज नहीं है, रेजिस्टेंस ही है, रुकावट। जो रेजिस्टेंस हम पढ़ते थे, करंट का जो, करंट के फ्लो को जो, जो रेजिस्ट कर रहा है वही है, ठीक है। वर्ड बदल दिया भैया, अब उसको देखेंगे हम एलसीआर सर्किट में सब देखेंगे। फिर एलसी ऑसिलेशन क्या होते हैं, मतलब इंडक्टर और कैपेसिटर का जो सर्किट होगा वो एक ऑसिलेशन की तरह काम। ऑसिलेशन क्या मतलब उसमें जितना हम कैपेसिटर क्या करेगा, इंडक्टर को करंट देगा, फिर इंडक्टर क्या करेगा, वापस कैपेसिटर को चार्ज करेगा, ये लगातार चलता रहेगा, इसी को ऑसिलेशन बोलते हैं। पढ़ा हुआ है सब, ठीक है। आप अगर इस बार सिलेबस में, भले ये बोर्ड के सिलेबस में नहीं था, बट पढ़ना है भाई, यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद फिर LCR series circuit, LCR series circuit, LCR, inductor, capacitor, resistor, तीनों को सर्किट सीरीज में लगा दिया जाए और सीरीज में लगा के तीनों को ऐसे पूरा रेजिस्टेंस मतलब पूरा इंपिडेंस कितना होगा, Z equals root, root में क्या R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ये बड़ा है, ठीक है। Z निकाला, I की वैल्यू निकाली, जो फाई इन दोनों में जो फेज डिफरेंस थीटा होगा वो निकाला, कितना होगा, ठीक है। सब चीज निकालेंगे, सब में ग्राफ भी बनाएंगे, Z और ओमेगा ग्राफ, Z और फ्रीक्वेंसी ग्राफ बनाएंगे, आई और आ, आ, क्या आई और फ्रीक्वेंसी ग्राफ बनाएंगे, ये सब ग्राफ बनाएंगे, कैसे ग्राफ होते हैं, क्या एलसीआर सर्किट में क्या Z की वैल्यू होती है, क्या आई की वैल्यू होती है, सबकी निकालेंगे, इस पे फेजर डायग्राम भी बनाएंगे और क्वेश्चन फिर करेंगे। क्वेश्चन ही करना है भाई, बहुत ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन करना है तभी cuet निकलने वाला है, ऐसा नहीं निकलने वाला। फिर रेजोनेंस कंडीशन क्या होती है एलसीआर सर्किट की, resonance condition omega L omega C बराबर, तो रेजोनेंस कंडीशन जब ये दोनों बराबर हो जाए तो एक्सएल एक्ससी बराबर हो जाएगा, एक्सएल एक्ससी बराबर it means वही कंडीशन, उसकी वजह से क्या होगा, रेजिस्टेंस, जितना रेजिस्टेंस का, जितना रेजिस्टर का रेजिस्टेंस होगा सिर्फ वही टोटल रेजिस्टेंस होगा सर्किट का, वही रेजोनेंस कंडीशन कहलाती है, ठीक है। चल इसको अलग अलग हम पढ़ेंगे तो देखेंगे। अगला देख, पावर एसी सर्किट में, एसी सर्किट में पावर क्या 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 होगा, अलग अलग कंडीशन सब में पावर चेक करेंगे। सिर्फ रेजिस्टेंस हो तो उसमें पावर कितना होगा, सर्किट अगर अल्टरनेटिंग एसी सर्किट अगर क्या हो, रेजिस्टर सिर्फ उसके अंदर हो तो उसकी वजह से पावर कितना होगा, सिर्फ कैपेसिटर हो तो उसकी वजह से पावर कितना होगा, सिर्फ इंडक्टर हो तो उसकी वजह से पावर कितना होगा, ठीक है। और एक जनरल पावर का फॉर्मूला क्या होगा वही पढ़ेंगे। उसके बाद wattless current, wattless current I R M S sine phi वाला जो कंपोनेंट होता है, ठीक है, वो वाटलेस करंट होता है जिसकी वजह से पावर क्या हो जाए, वाटलेस करंट मतलब क्या, जिस करंट की वजह से पावर जीरो हो, जीरो it means उसकी वजह से जो पावर होगा वो जीरो हो गया, it means वो क्या होगा, वाटलेस करंट होगा। फिर दो टॉपिक, एसी जनरेटर इस बार भी है ही भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आ, आपके बोर्ड में भी देखा, देखो आने ही वाला है, ठीक है, देखना आपके बोर्ड में भी आने वाला है। एसी जनरेटर चाहे ट्रांसफार्मर, पूरा प्रिंसिपल, पूरा वर्किंग, सब कुछ फॉर्मूले, सब कुछ कैसे कैसे हम करते, पूरा पूरा आएगा। यहाँ पे भी पढ़ना है भाई, पूरी थ्योरी पार्ट पूरा, इससे न्यूमेरिकल क्या आ सकता है, न्यूमेरिकल नहीं सिर्फ क्वेश्चन, थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ जाएंगे कि 45 मिनट में चालीस, पैंतालीस मिनट में चालीस क्वेश्चन करने हैं, ऐसा थोड़ी ना कि दो चार मिनट का एक ही क्वेश्चन दे दे, ठीक है, ज्यादा थ्योरेटिकल क्वेश्चन होंगे तुम लोग के। एक यूनिट ये खत्म। और लास्ट आ, पहली बुक का एनसीईआरटी के हिसाब से, मतलब कि आपके यहाँ के हिसाब से क्या हो गया, थर्ड फोर्थ, फोर्थ यूनिट हो गया ना, फोर्थ यूनिट हो गया। आ, पहला इलेक्ट्रोस्टैटिक हो गया, दूसरा करेक्ट ये और तीसरा चौथा, ठीक है, ये फोर्थ यूनिट हो गया। Electromagnetic waves, electromagnetic waves, displacement current, displacement current देखा है ना, क्या था डिस्प्लेसमेंट करंट मतलब क्या, किसी कैपेसिटर को लिया था, उसके अक्रॉस इलेक्ट्रिक फील्ड के हमने सोचा था मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जब हम करंट, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हम करंट जब आ जाता है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से करंट, ये वो डिस्प्लेसमेंट करंट वो बताएंगे, ठीक है। फिर ईएम वेव्स, अलग अलग टाइप की ईएम वेव्स, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। ईएम वेव्स का ट्रांसवर्स नेचर कैसा होता है, ट्रांसवर्स मतलब कि ये जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में उसके प्रोपगेशन में जो पार्टिकल होंगे उसको बताएंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पूरा, radio wave, microwave, cosmic rays, ठीक है, अल्फा क्या नाम है कि अल्फा बीटा जो भी सब रेज है, सबकी फ्रिक्वेंसी, सबका यूज देखेंगे हम, ठीक है। यही पढ़ना है, इसमें तो बहुत कम है, छोटा सा यूनिट है तो। फिर अगला पूरा का पूरा आपका ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स में दो part, ray optics, wave optics, ray optics और वेव ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक पूरा का पूरा वही mirror formula, total internal reflection, उसके एप्लीकेशन, एप्लीकेशन में आपका आ जाएगा वो जो मिराज वाला था, जो आपका क्या नाम है कि ऑप्टिकल फाइबर था, वो सब application, total reflecting prism, prism एक होता है वो भी, ठीक है, सब इस वाले पार्ट में आ जाएगा। पूरी थ्योरी वाला पार्ट अच्छे से पढ़ेंगे, इसको समझेंगे क्रिटिकल एंगल क्या होता है, ठीक है। फिर आपका refraction at spherical surface, spherical surface की वजह से, स्फेरिकल सरफेस दो, कॉन्वेक्स सरफेस और आ, क्या नाम है कि कॉन्केव सरफेस, दोनों की वजह से पढ़ेंगे। और उसकी वजह से formula mu two minus mu one upon R equals to mu one upon V minus V two upon U, एक फार्मूला ये था, दो फार्मूले थे, डेंसर से रेयर से डेंसर, दो ही होते हैं, बताऊंगा बताऊंगा सब बताऊंगा, ठीक है। फिर thin lens formula, thin lens formula क्या होता था, one upon F equals to one upon V minus one upon U, lens maker formula, उसी से दोनों स्फेरिकल सरफेस वाले यूज करके फार्मूला बनाते थे, इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन करेंगे हम। फिर power of lens, power of lens one upon F, ठीक है, वही है, अलग नहीं है कुछ, बस टॉपिक दे दिया है, ठीक है। इसी से थोड़े क्वेश्चन आने जा रहा है, इसके बाद आएगा अभी कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, लेंस को कंबाइन किया जाए, इससे क्वेश्चन आएगा। कॉम्बिनेशन दो लेंस को कंबाइन कर दे, तीन लेंस को कंबाइन कर दे तो उनका टोटल पावर चाहे टोटल फोकस, फोकल लेंथ कितना होगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपका अगला देख लो, रिफ्रैक्शन और डिस्पर्जन थ्रू प्रिज्म, प्रिज्म की वजह से, प्रिज्म की वजह से, प्रिज्म के थ्रू रिफ्रैक्शन कैसे होगा, डिस्पर्जन क्या होगा, रिफ्रैक्शन कैसे लाइट, लाइट जाके डेविएट होके वापस इमर्ज, इमर्ज होगी, वापस बाहर निकलेगी, चाहे डिस्पर्जन है, डिस्पर्जन मतलब किसी व्हाइट लाइट सात कलर में बढ़ जाती है, वो डिस्पर्जन कैसे होगा वो देख लेंगे, पूरी थ्योरेटिकल पार्ट समझेंगे। फिर scattering of light, scattering of light क्या, लाइट का बिखर जाना, कोलोइडल सॉल्यूशन किसी सॉल्यूशन से पास होके, चाहे किसी आ, बहुत किसी मीडियम से पास होके लाइट का बिखर जाना क्या कहलाता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। इसकी वजह से टेंथ में ही पढ़ते थे कि ब्लू कलर ऑफ स्काई क्यों है, सनराइज के दौरान, सनसेट के दौरान वो जो लाइट रेड रेडिशनेस होती है वो क्यों है, ठीक है।
फिर ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट आपका पूरा माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप। माइक्रोस्कोप में क्या, सिंपल माइक्रोस्कोप और कंपाउंड माइक्रोस्कोप, उनका मैग्नीफाइंग पावर, उनका मैग्नीफाइंग पावर क्या क्या होता है फॉर्मूला वो। टेलीस्कोप, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप दो टाइप के, एक होगा रिफ्लेक्टिंग एक होगा रिफ्रैक्टिंग, दोनों टेलीस्कोप को पढ़ना है भाई। उसके बाद फिर क्या, आ, क्या नाम है कि डिफेक्ट ऑफ आई, आई का डिफेक्ट, वो तीन तो डिफेक्ट होते हैं ना, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया और प्रेसबायोपिया, ठीक है। ये सब उनके करेक्शन कैसे कैसे किए जा सकते हैं, उनके करेक्शन पूरे पढ़ लेंगे थ्योरी पार्ट। ये आपका ऑप्टिक्स का एक पार्ट ये हो गया, और अगला पार्ट आपका क्या है, वेव ऑप्टिक्स, ठीक है, रे ऑप्टिक्स, उसके बाद फिर वेव ऑप्टिक्स। वेव ऑप्टिक्स में वही हाइगन्स प्रिंसिपल, वेव फ्रंट क्या होता है, हाइगन प्रिंसिपल क्या होता है, ठीक है, और इन हाइगन प्रिंसिपल का यूज करके रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को हम प्रूफ करेंगे। प्रूफ करेंगे कैसे करते हैं, करेंगे, इनका प्रूफ थोड़े ना आने जा रहा है तुम्हारे सिलेबस में, बस ये है कि मतलब CUET में एंट्रेंस में आ, बस ये है कि उनको समझ लेना है, थोड़ा अच्छे से समझ लेंगे तो होगा क्या, वहाँ पे क्वेश्चन हमारे जो आएंगे थ्योरेटिकल क्वेश्चन वो लगा पाएंगे, हम कर पाएंगे। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, इंटरफेरेंस क्या होता है ये समझेंगे। इंटरफेरेंस दो लाइट का होने के बाद इंटेंसिटी कितनी होती है, इंटेंसिटी की वैल्यू, इंटेंसिटी का फॉर्मूला, ठीक है। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या होता है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, पूरा पूरा इंटरफेरेंस में पूरा आ जाएगा। सिर्फ इंटरफेरेंस का लिखने का मतलब ये है कि सिर्फ इंटरफेरेंस ऑफ लाइट डेफिनेशन नहीं, सब आ जाएगा इसमें, ठीक है। अब इसमें क्या क्या आ जाएगा आपका, इंटेंसिटी, नेट इंटेंसिटी कितनी होगी, दो वेव्स अगर इंटरफेयर कर रही हैं, ठीक है, और क्या नाम है कि उनमें फेज डिफरेंस कितना होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब होगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब होगा, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे। उसके बाद फिर आपका क्या हो जाएगा, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट पढ़ा है, बोर्ड का भी इंपॉर्टेंट, CUET का भी इंपॉर्टेंट रहेगा ये, ठीक है। यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की वजह से क्या होता है, अलग अलग फ्रिंजेस बनते हैं, bright fringe, dark fringe, bright fringe, dark fringe ऐसे बनता जाता है ना, तो सबके विड्थ कितने होंगे वो भी पढ़ेंगे, सेंट्रल मैक्सिमम का कितना विड्थ होगा सब पढ़ेंगे, ठीक है, विड्थ सबकी, और यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में कैसे फॉर्मूला क्या होता है, पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, ये सब करेंगे। और इसमें भी कंस्ट्रक्टिव कब होगा, डिस्ट्रक्टिव होगा, मतलब कि इंटरफेरेंस ऑफ लाइट का ये असल में प्रैक्टिकल पूरा फिनोमेना है, प्रैक्टिकल इंस्ट्रूमेंट लेके पूरा फिनोमेना किया गया इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को, ये पूरा अच्छे से देखेंगे। उसके बाद फिर कोहेरेंट सर्च क्या होता है, सस्टेन्ड इंटरफेरेंस क्या होता है, ये देख लेंगे, सब पढ़ेंगे, थ्योरी है ये थ्योरी। उसके डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, किसकी वजह से डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, डिफ्रैक्शन वो वाला यार क्या नाम है कि diffraction through a single slit, सिर्फ मैंने डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट लिख दिया है, थ्रू अ सिंगल स्लिट लिखना था शायद, हाँ सिंगल स्लिट की वजह से डिफ्रैक्शन कैसे होता है वो भी देखेंगे, और सेंटर पे जो मैक्सिमम बनता है उसका विड्थ कितना होगा वो भी देखेंगे, ठीक है। फिर ये यहां से जो पार्ट है आपका, ठीक है, इसको मैं एक बार दिखा दे रहा हूं तुझे कि भाई कैसे होगा, ठीक है। ये जो पार्ट है आपका, ये लिख नहीं रहा भाई, एक मिनट देख ले रहा हूं मैं।
छोड़ रहे हैं, बस ये बता दे रहा हूँ क्या कि resolving power of microscope, telescope इस बार बोर्ड में नहीं था, पिछली बार बोर्ड में भी नहीं था, लेकिन इसमें पढ़ना है। पोलराइजेशन और ब्रिस्टोर लॉ, पोलराइजेशन पढ़ना है, ब्रिस्टोर लॉ पढ़ना है, पोल, प्लेन पोलराइज लाइट का क्या क्या यूज होता है, पोलराइड्स का क्या यूज होता है, ये सब पढ़ना है। ये जो तीन टॉपिक यहाँ दिखा रहा हूँ मैं, यहाँ तीन, तीन टॉपिक लिखा हूँ, ये तीन टॉपिक क्या है, बोर्ड में तो नहीं है, cuet में है, तो पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑप्टिक्स में दो पार्ट मैंने बोला, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, जो कि ट्वेल्थ में है अलग अलग चैप्टर में, इसमें सिर्फ ऑप्टिक्स लिखा था, वो दोनों पढ़ना है, ठीक है। क्या क्या था टॉपिक मैंने बता दिया। अगला अब यूनिट आपका अब आ जाता है मॉडर्न physics का पार्ट। अब आ जाता है आपका मॉडर्न physics का पार्ट। मॉडर्न physics में क्या, पहला चैप्टर आपका एक चैप्टर था dual nature of matter and radiation है ना, ये दूसरी बुक में एनसीईआरटी के हिसाब से भैया दूसरी बुक होती है ना, दूसरी बुक में dual nature of matter and radiation. पहला क्या, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। फिर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को अच्छे से पूरा देखेंगे भाई, उसमें पूरी चीज़ें समझेंगे भाई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या था, कैसे कैसे किए थे, और क्या नाम है कि उसमें जो एनर्जी कितनी होती है, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ये सब की वैल्यूज़। और फिर उसके बाद फिर आइंस्टीन का इक्वेशन भी देखेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का इक्वेशन, हर्ट्ज और लेनार्ड का ऑब्जर्वेशन भी क्या था इसके फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे, वो ऑब्जर्वेशन भी समझेंगे, ठीक है। आइंस्टीन का इक्वेशन देखने के बाद de Broglie, de Broglie, de Broglie equation, ठीक है, ये समझेंगे। फिर डेविसन जर्मर का एक्सपेरिमेंट क्या था ये समझेंगे। छोटा सा है चैप्टर, बहुत छोटा, खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन इससे ज्यादा आ सकते हैं भाई, क्वेश्चन से थ्री वाले पार्ट वाले cuet में ज्यादा आ सकते हैं, भले इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में इतना ना आए, इसमें शायद आ जाए, दो तीन क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। तो करेंगे, पता चलता जाएगा, जहां जहां पढ़ते जाएंगे, जब ना हम आगे बढ़ते जाएंगे तो पता चलता जाएगा कि भाई कैसे क्वेश्चन cuet बना सकता है। जब हम क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन आए हुए करेंगे जो पिछले साल cuet में आया था, चाहे उससे पहले बीएचयू एंट्रेंस में, डीयू एंट्रेंस में, या तो जितने भी एंट्रेंस यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस है, सबके एंट्रेंस के पेपर निकाल के क्वेश्चन जब हम करेंगे तो हमको अंदाजा मिलना शुरू हो जाएगा क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं, ठीक है। फिर आपका अगला मॉडर्न physics का, जब dual nature of matter and radiation खत्म हो जाएगा, उसके बाद आपका एटम न्यूक्लियाई, एटम न्यूक्लियाई में भैया रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट और उसका मॉडल, फिर बोहर का मॉडल, फिर कंपोजिशन ऑफ साइज, कंपोजिशन और न्यूक्लियस का कंपोजिशन क्या क्या है, न्यूक्लियस में क्या क्या होता है, उसका साइज क्या होता है, वो सब थ्योरी पार्ट है, सब थ्योरी पढ़नी है बस, थ्योरी बहुत कुछ नहीं है इसमें, बस टॉपिक लिख दिया है, होता है ना कि फॉर्मेलिटी करना, टॉपिक लिख दिया इसका मतलब ये नहीं कि उसी से क्वेश्चन आना जरूरी है, बस लिख दिया कि भाई ये सब सिलेबस में सब पढ़ जाओ, मतलब क्या होता है ना कि एनटीए ने क्या किया, ले भाई सिलेबस रख दिया अब पढ़ पूरा, ठीक है, पढ़ना सब है, मतलब कि आ, लेकिन कौन ज़्यादा, कौन से टॉपिक ज़्यादा पढ़ने, कौन से टॉपिक कम पढ़ने, वो मुझे बताऊंगा, मैं बताऊंगा सब, ठीक है, कि मुझे मेरा काम है सब बताना कि, कि क्या क्या पढ़ना है आपको ज़्यादा, क्या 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 चीज़ों पे एक बार दो बार पढ़ ले काफ़ी है। फिर आपका रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी में अल्फा बीटा गामा ये नहीं था इस बार, ये, ये पार्ट नहीं था, रेडियो एक्टिविटी इस बार बोर्ड में नहीं थी, मगर पढ़ना पड़ेगा।
कि alpha decay, beta decay, gamma decay और उनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, डीके क्या होते हैं वो पढ़ना है। उसके बाद इस पे डीके पे एक लॉ दिया था, लॉ दिया हुआ है उसको पढ़ना है। फिर mass energy relation equals to M C square, यही है मास एनर्जी रिलेशन। फिर मास डिफेक्ट, मास जो अधिक हो जाता है चाहे कम हो जाता है ना कुछ, उसको पढ़ना है, वो देखेंगे। फिर बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है, न्यूक्लियस को जो न्यूक्लियस जो पूरे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को बाइंड करके रखता है, एक साथ रखा है और उसमें जितनी एनर्जी उसको तोड़ने में लगानी पड़े वो बाइंडिंग एनर्जी कहलाती है। तो पर न्यूक्लियॉन कितनी होगी, पर न्यूक्लियॉन का मतलब पर न्यूट्रॉन पर, पर प्रोटॉन, ठीक है। उसका वेरिएशन मास नंबर के साथ मास नंबर बदलता जाएगा, तो बाइंडिंग एनर्जी में क्या अंतर आएगा वो देखेंगे भैया। उसके बाद फिर न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन क्या होता है पढ़ लेंगे, ठीक है, थ्योरी पार्ट ए, ठीक है। ये आपका हो गया एटम न्यूक्लियाई का। अगला ये आपका एक यूनिट हो गया मॉडर्न physics वाला पार्ट जो मैंने किया था। उसके बाद फिर अगला क्या आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जो नहीं था आखिरी chapter semiconductor and devices, electronic devices, वही चैप्टर है पूरा। एनर्जी बैंड सॉलिड्स के कंडक्टर में एनर्जी बैंड कैसा होता है, आ, क्या नाम है कि वैलेंस बैंड, कंडक्शन बैंड, उसकी उसके डायग्राम कैसे होते हैं वो सब पढ़ेंगे इसमें। उसके बाद पीएन जंक्शन डायोड, जो सेमीकंडक्टर होते हैं पी टाइप और एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, इसमें डोपिंग वोपिंग करके निकाल लेते हैं ना, वो पढ़ेंगे। तो पीएन जंक्शन को पीएन जंक्शन डायोड समझेंगे, पीएन जंक्शन डायोड क्या होता है, कैसे फॉर्म होता है, उसकी बाइसिंग कैसे होती है, फॉरवर्ड बाइसिंग, रिवर्स बाइसिंग, सब देखेंगे, सबका ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अभी ग्राफ ही पूछ दे भैया कि ग्राफ में बता दिए कौन किसका रिवर्स बायस का है कि फॉरवर्ड बायस का है, ठीक है। फिर डायोड का रेक्टिफायर का यूज किया जाता है, रेक्टिफायर की तरह मतलब क्या, स्पेलिंग देख गलत मैंने लिख दी, चलो अच्छा कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। डायोड को रेक्टिफायर की तरह यूज करते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर और हाफ वेव रेक्टिफायर, दोनों रेक्टिफायर क्या होता है, उसकी थ्योरी क्या होती है, किस प्रिंसिपल पे काम करता है, सब देख लेंगे। एक एक ग्राफ बनाएंगे हम कि full wave half wave rectifier आधे आधी साइकिल को सिर्फ वो डायरेक्ट करंट में चेंज करता है, जो कि फुल वेव रेक्टिफायर पूरे को। फिर एलईडी इस बार तो नहीं था बट पढ़ना पड़ेगा तुझे, इस बार पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड क्या होता है, डायोड से ही बनता है। तो इन सब के बारे में असल, असल में अलग अलग डिवाइस है, इन सब के बारे में थ्योरेटिकल थ्योरेटिकल नॉलेज बहुत अच्छे से होनी चाहिए, क्योंकि इनसे क्वेश्चन थ्योरेटिकल बनेंगे जो कि सिर्फ एक मिनट के अंदर, मतलब कुछ सेकंड देखते ही तू बस टिक मार देगा, ठीक है। तो इनको पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है। फिर जेनर डायोड अलग टाइप का डायोड है, PN junction diode reverse bias में कनेक्ट करके बहुत हाई वोल्टेज प्रोवाइड करा के देते हैं, कराते हैं, तो वो एक जेनर डायोड था, जेनर एक साइंटिस्ट का नाम था, ठीक है, और उसके फिजिस्ट फिजिस्ट का नाम था। फिर जेनर डायोड वोल्टेज रेगुलेटर, मतलब वोल्टेज रेगुलेटर की तरह कैसे यूज करते हैं, वोल्टेज कम या ज़्यादा जेनर डायोड का यूज करके कर सकते हैं, तो कैसे कर सकते हैं, क्या इसकी थ्योरी पार्ट है वो समझेंगे। फिर junction transistor P PN junction को यूज करके हम क्या करते हैं, ट्रांजिस्टर फॉर्म करते हैं। ट्रांजिस्टर क्या होता है, ट्रांजिस्टर के कौन कौन से कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होती है, सब समझना है। फिर ट्रांजिस्टर को एम्पलीफायर की तरह यूज किया जाता है, ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर, ठीक है, एम्पलीफायर की तरह यूज किया जाता है। एम्पलीफायर में वो भी कौन सा एम्पलीफायर, कौन सा सी कॉन्फ़िगरेशन वाला सबसे ज्यादा, मतलब इसी को पढ़ना है, ठीक है। फिर ट्रांजिस्टर को ऑसिलेटर की तरह यूज किया जाता है, क्या होता है ऑसिलेटर वही पढ़ेंगे। और एक का लास्ट है आपका लॉजिक गेट। लॉजिक गेट इस बार नहीं था मगर CUET में पढ़ना तो है ही, ठीक है। लॉजिक गेट में क्या क्या, AND gate, OR gate, NAND gate, बहुत सारे टाइप के गेट होते हैं, एक्सॉर, एक्सनॉर, सब पढ़ना है, ठीक है। पिछली बार था, इस बार नहीं है, ठीक है, बोर्ड में नहीं है, CUET में है भाई, पढ़ना तो पड़ेगा।
और ये लास्ट पार्ट, ये लास्ट पार्ट जो कि बहुत सालों से ये मतलब कि जब मैं पढ़ता था, आज से आठ दस साल हो गया मुझे, आठ साल दस साल हो गया लगभग मुझे ट्वेल्थ पढ़े हुए, तो तब उस समय ये सिलेबस में था। उसके बाद एक दो साल बाद ये कम्युनिकेशन सिस्टम कट गया था। तो इसकी थ्योरी पार्ट में क्या करूँगा, पूरा अच्छे से जब तक पूरी पूरी तरीके से इसको डिस्कस करूंगा उसके बाद क्वेश्चन लगाऊंगा। ये सब बड़े इंपॉर्टेंट पार्ट है। लास्ट में भले ये है, ये लगेगा कि यार इसको क्या पढ़ना, नहीं इसको पढ़ना पड़ेगा भाई, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, तब इससे क्वेश्चन हम कर पाएंगे, ठीक है। तो नया है तो टॉपिक देख ले, बस टॉपिक देख लो आप लोग, ठीक है, कि टॉपिक क्या क्या है। और फिर जब इसको हम क्या नाम है कि एक एक पढ़ना चालू करेंगे, एक एक चीज़ को देखना शुरू करेंगे तो समझ में आएगा भाई है क्या, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा सिलेबस, ठीक है, ये पूरा हमारा था CUET का सिलेबस, CUET मतलब common common university entrance test, ठीक है। यही था भाई CUET का पूरा सिलेबस। और CUET का सिलेबस हम आ, पूरा मैंने बता दिया क्या क्या था, और CUET के सिलेबस को ही पांच पार्ट में मैंने किया, ठीक है। अभी एक एक टॉपिक को अलग अलग करके कोशिश यही रहेगी कि टॉपिक को मैं थोड़ा इतने अच्छे से डिस्कस कर दूं, उस पर फॉर्मूले आपको याद करने की ट्रिक बता दूं, कैसे फॉर्मूले आप याद कर सकते हो, कैसे दिमाग पे रख सकते हो, और उसके बाद उससे क्वेश्चन करा दूं, ठीक है। अगर इतना अगर कर लो ना बेटा तो बहुत आसान है CUET निकलना, ठीक है। तो ठीक है, तो एक बार मैं बता दे रहा हूँ कि क्या मैंने बताया CUET के सिलेबस को। CUET के सिलेबस को मैंने चार पार्ट में तोड़ा, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जिसमें पांच electrostatic, current electricity, magnetic electrostatic current magnetism, EMI और एसी, और ऑप्टिक्स, फिर दूसरा पार्ट हमारा ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, और तीसरा पार्ट हमारा modern physics, dual nature of matter radiation और एटम न्यूक्लियर एक में कर दिया, और इलेक्ट्रॉनिक्स में ये कर दिया। मतलब समझ लो तो चार ही पार्ट physics का पढ़ने वाला है। physics में बहुत बहुत होता है, बहुत कुछ होता है, ठीक है, लेकिन चार पार्ट ही तुझे पढ़ना है, ठीक है। तो ये चार पार्ट देखेंगे, एक एक चीज़ को अलग अलग पढ़ेंगे। तो आज इस वीडियो में तो आ, क्या नाम है कि सिलेबस डिस्कशन हो गया। सिलेबस डिस्कशन तो एक फॉर्मेलिटी है, करना पड़ेगा भाई, शुरुआत करनी है तो पहले सिलेबस तो बता दिया जाए, क्योंकि सिलेबस अगर आपको भैया दिमाग में याद है तो बड़ा ही आसान है आगे का जर्नी जो भी तैयारी की है, सिलेबस एकदम याद होना चाहिए। इसलिए पहले हमने फॉर्मेलिटी पूरी कर दी, सिलेबस को डिस्कस कर दिया। अब एक एक टॉपिक को हम जब डिस्कस करेंगे और उस पर क्वेश्चंस लगाएंगे तब समझ में आएगा CUET कितना आसान है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आज ये आ, मतलब इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है, इस वीडियो में इतना ही करेंगे। आ, अगली वीडियो में हम एक एक टॉपिक पे आ, एक एक टॉपिक पे आ, डिस्कस करेंगे, क्वेश्चंस लगाएंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आ, अगली वीडियो में मिलते हैं।